गाय बनाने के लिए चारे से शुरुबात करें यह उपर की एक लाइन बनाएं फिर यह सीधी लाइन आएगे फिर यहां एक पर पर यह उनका मूँ पर यहां से इनकी गर्दन पर यह उबड़ जैसा अंगा और यह इनकी पीट पीछे का इस साफ पीछे को प्यार थोड़ा साफ कर्व होता है यहां खुर होते हैं उनकी यहां वैसे कुछ निकला होगा रहता है इसमें कट रहेगा गले के नीचे जालर जैसी रहती है यह आगे का प्यार यहां बर यहां पर लंगा गुठना जैसा है पर यहां बुठ लेख लेंगे लंबा नवा जाएं आगे रिये कुछ और अ चूर अ लमबा ना हो जाए पर यह चूटा ना हो जाए इस तरह से तो पिर यह पेट कि यहां से पूंच बनेगी तोड़ी लम्बी पूंच अब यह पीछे वाला कर कि यह इसी पैर के जैसे लंपक देखेंगा अलका सा चूटा बनेगा यह पैर कि यहां इसी के समान खूर बनेगा अब अलका सा चूटा क्योंकि पीछे हैं तो थोड़ा सा चूटा दिखाई देगा अब यह पीछे वाला पैर यह थोड़ा सा अलका सा चूटा दिखेगा यह के पीछे हैं तो यह पूर इस तरह से पर यहां अनके सींग बनेंगे यहां कान पत्ती जैसे शेप का आक इनकी बड़ी होती है सुन्दर दिखाई देती है पर यहां इनकी नूस तो फूरा स्क्वेर जैसे से दिखाई देता है यहां पर इस तरह से काव बनेंगी तो रहां कालर भरेंगे कि कालर करने के लिए हम यहां पर यलू कलर लेंगे ऑंकर यलू कलर या फिर आप लैमन यलू में थोड़ा सा ब्राउन मिला सकते हैं तो वाटर कलर से तो वाटर कलर से में कलर कर रही है तो वाटर कलर टेक्निक आपको मैं काफी बार पहले बता शुकी हूं है तो इसमें यलू कलर लिया है ग्रे कलर भी लगा सकते हैं को जिस कलर की अपकी गाय आप बनाना चाहें ब्राउन कलर भी ले सकते हैं तो फोसकी काउ वाइट होती है yes तो हल्का साम को सेड़्िंग करना बाकी तो वाइट ही कलर छोड़ना है जो उबरे हुए पोर्शन आ वहाँ फर पूरा वाइट थी छोड़ेंगे एक आसा किनारे किनारे अलकी-अलकी शेडिंग करेंगे ज्यादा बहुत ज्यादा कलर स्मय नहीं भरने हैं अलकी से शेडिंग होगी इसमें तो इस तरह से हम देखते जाईए इस तरह से मैं चेडिंग कर रहें किलर की बस हलका कलर लबाके इसको इसमोज करते जाना है कि आपकी तो वाइट ही कलर रहाएगा वाटर कलर टेखनीक में जिस तरह से वाइट कलर यूजने करते हैं तो वाइट कलर यूजने करेंगे कर अषरichen कि प्राईए दगा वाइब कर वाइब कि दोल्ट और वयुजने करते यूजने करतेंस कि अषरवर्स क ही उमाएब कि युजने कि आपको थे ऐसे वाइए और यदि आप क्रियोन से या आइल पेस्टल से बनाते तब इसी तरह से आप बना सकते हैं हलका से साइड में कलर लेकर शेडिंग कर सकते हैं तुरे जगह कलर भरने की आपको जरूरत नहीं है किनारे किनारे कलर लखाते जाएंगे इसको समझ करते जाएंगे आखों के आसपास भी थोड़ा से कलर लगाएंगे इस तरह से कलर को समझ करते जाएंगे इस तरह से कलर को समझ करते जाएंगे फेरों में वीजी तरह से कलर लगा के कलर को खेलाते जाएंगे झाल झाल दो नो से इल कलार लगाने हैं कर दो लगाने हैं कर लो लगा के समस्कों तेजरीट इस तरह से पूछने भी लगाना हैं कलर हमको पीछे के पैर में थोड़ा सा डार्क शेडून लगाएंगे यहां क्योंकि शाड़ो पड़ी तो थोड़ा कलर डाव दिखाई रहेंगे तोड़ा ब्राउन कलर लगाया है मैंने यहां पर कान में भी इसी तरह से करेंगे तोड़ा से कलर लगाके स्मॉज करेंगे से क्पाल सिर्फ करेंगे रहें हिजसे तो अब दम अज़नी कर दर्फी और ट्रॉज कर देंगे ब्लैक कलर में फिर लगाएंगे इसके लिए पतला बस ले लेजी कि इसको भी में समज करते जाना है कि अ कि अ कि शाहिन दिखाना है तो थोड़ा सा वाइट शोर सकते हैं बीच में कि इसके साथ से हौई बीचा करते हैं । यकमले है स्ना पतला बस दिखाना है, विंग वरा दिवोमिग समाहएं भी इजाघ बीच्पा करते हैं इस तरह से सींग बनाएंगे यहां भी ब्लैट कलर लेके स्विसमेश करना है नूज बनाने के लिए आपर ब्लैक कलर लगाना है बागी हिस्से में डार्ग ब्राउंड यहां मुणके लिए हार दाग एक लाइन बनाना है अब एक लाइन बनाने है पूछ में भी यहां ब्लैक कलर, ब्लैक में ब्राउन मिलाया, एक दम दारेक लिए ब्लैक यूजर निकारते हैं खोर में भी ब्लैक कलर लगाना है हमको, मैं ब्लैक बोल रही हैं लेकिन ब्लैक का आप ब्राउन मिलाके यूज़ करिए आप लोगिया लिव को आप मिलाके यूग निरहें एlarिकाई को टीजिए के विए बछली शारा है झांसोदोर है उप टूछ का आइ कि अटूज पहाँ कि अटूब आप प्रूपप प्राइब कि अटूजब औरेगा है। बसुआ बसुआ पर दो बसुआ हऊएखर अंप झाल झाल